नमस्कार, NEXT9NEWS देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। पाकिस्तान से भारत लौटी अंजू लगातार कई बड़े खुलासे करती हुई नजर आ रही है। अंजू की अगर बात करें तो साल 2023 में अंजू अपने परिवार से और खास तौर पर अपने पति अरविंद से झूठ बोलकर पाकिस्तान चली गई थी। वहां पर देखने के लिए मिलता है कि anju pakistan जाकर अपने फेसबुक फ्रेंड नसरुल्ला के साथ शादी कर लेती है और धर्म परिवर्तन करने के बाद अंजू फातिमा बन जाती है। माना जाता है कि शायद अंजू उसके बाद पाकिस्तान में किस तरह से रही, इसे लेकर अंजू ने कभी कुछ नहीं कहा, लेकिन अचानक से वो नवंबर के महीने में वापस भारत आ जाती है, जिसके बाद एक बार फिर से अंजू को लेकर कई तरह के सवाल उठने लगते हैं कि आखिरकार अंजू भारत क्यों आई है। उसे लेकर सुरक्षा के लिहाज से भी लोग अपनी चिंता को जाहिर करते हैं। मांग की जाती है कि सुरक्षा एजेंसियां अंजू से पूछताछ करें और उसे जेल में डाल दें। यहां पर देखा भी जाता है कि यहां पर सीधे-सीधे सोनीपत की पुलिस अंजू से पूछताछ करती है और उसके बाद उसे छोड़ भी देती है। लेकिन अब अंजू की अगर बात करें तो वो आम नागरिक की तरह जिंदगी बिता रही है, दिल्ली में नौकरी कर रही है, किराए के मकान में बच्चों के साथ रह रही है। इस दौरान अंजू कई बड़े चैनल्स को इंटरव्यू भी देती हुई नजर आ रही है। हाल ही में अंजू ने कहा कि वो अरविंद से तलाक लेना चाहती है, जिसके लिए उसने अरविंद से फोन पर बातचीत की अपने वकील की मौजूदगी में, लेकिन अरविंद ने साफ तलाक देने से इनकार कर दिया। कुछ समय पहले तक अंजू तलाक देने से इनकार कर रही थी और अब अरविंद तलाक नहीं देना चाहता, जिसके बाद सवाल ये बन रहा है कि आखिरकार अंजू से तलाक क्यों नहीं लेना चाहता अरविंद। जिस तरीके से अंजू ने लाइव टीवी डिबेट में कहा कि उसके लिए, उसके मन में आज भी अरविंद के लिए वैसी ही फीलिंग्स है, भले ही उसने नसरुल्ला से शादी कर ली हो। क्या अंजू के इस स्टेटमेंट को सुनने के बाद अरविंद को लगता है कि वो नसरुल्ला के दबाव में उससे तलाक ले रही है और इसीलिए अब अरविंद अंजू को तलाक नहीं देना चाहता? इसके पीछे की सच्चाई तो अंजू और अरविंद ही जानते हैं, लेकिन अरविंद के तलाक से इनकार करने के बाद अब सोशल मीडिया पर कई तरह के यहां पर दावे किए जा रहे हैं और जब तक अंजू इन तमाम दावों को लेकर चुप्पी नहीं तोड़ती तब तक ये नहीं कहा जा सकता कि आखिरकार अरविंद ने तलाक देने से इनकार क्यों किया। क्या वाकई में anju nasrullah के दबाव में रहकर तलाक मांग रही है? ये तमाम सवाल तब तक बनते रहेंगे जब तक अंजू चुप्पी नहीं तोड़ती। अब देखना होगा कि इन सवालों को लेकर आखिरकार अंजू कब चुप्पी तोड़ती हुई नजर आती है। लेकिन फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप सभी बने रहिए NEXT9NEWS के साथ।